विष्णी दूतों के द्वारा अत्यंत पीडित हुए, मृत्यु देव और यम दूत अपने राजा यम के भवन में जाकर बहुत रोने कलपने लगे। मृत्यु और यम दूत बोले, राजन, आपके आगे हम जो कुछ कह रहे हैं, हमारी इन बातों को आप सुने। हम लोगों ने आपकी आग्या के अनुसार यहां से जाकर मृत्यु को तो दू ठहरा दिया, अस्वयं जुगु के पौत्र ब्राम्हन मारकंडे के समीब गये। परंतु सत्य पुरुष शीरुमाने, वो उस समय एकाग्रत चित होकर किसी देवता का ध्यान कर रहा था। महामते, हम सभी लोग उसके पास तक पहुँच भी नहीं पाएं, क्योंकि बहुत से महाकाई पुरुष मुसल से हमें मानने लगी, तब हम लोगों को लोटना पड़ा, परंतु ये देखकर मुत्यु देव वहां फिर पधारे, तब हमें डाट हटकार कर उन लोगों ने उन लाइए, वो किस देखता का ध्यान कर रहा था, और जिन लोगों को हमने मारा वो कौन थी, व्याज जी कहते हैं, महामते, मृत्ति तता समस्त दूतों को इस प्रकार कहने पर महा बुर्दी, सूरी कुमार, यम ने शन भर ध्यान करके कहा, यम बोले, मृत्ति तता मेरे अन्य सभी किन्र, आज मेरी बात सुने, योगमार, समाधी के द्वारा, मैंने इस समय जो कुछ जाना है, वही ससर्च बतला रहा हूं, ब्रिगु के पौत्र, महा बुर्दीमान, महा भाग, मारकंडे जी, आज के दिन अपने मृत्ति जानकर, मृत्ति को जीतने की इच्छा से, त प्रिष्ट तपस्या की है, दूतो, वे मुनी निरंतर योग्यूक्त होकर, वहां एकागरिक चित से, अपने हुदय में केशक का ध्यान कर रहे हैं, किंकरो, उस महान मुनी को, भगवान विश्णू की ध्यान की, महा देख्षी का ही बल प्राक्त है, क्यूंकि जिसका मरंका प्राक्त हो गया है, उसके लिए मैं दूसरा कोई बल नहीं देखता, भग्त वच्छा, कमल वोचन भगवान विश्णू के निरंतर हिदस्तत हो जाने पर, उस विश्णू स्वारोग भग्त वच्छा रनतने, पुरुष की और कौन देख सकेगा, वे पुरुष भी, जिनन उने तुम्हें बहुत मारा भगवान विश्णू के ही दूद थे, आज से जहां वैश्णव हो, वहां तुम लोग ना जाने, उन महात्माओं के द्वारा तुम्हारा मारा जाना आश्चर्य की बात नहीं है, आश्चर्य तो ये है कि उन देयालू महापुरुषों ने तु यहां लाने का प्रेत्म किया है, यह अच्छा नहीं किया, आश्चर्य तुम लोग मेरी आज्या मान कर उन महात्माओं के पास मत जाना, जो महादेव भगवान नरसिंग की उपासना करते हों। व्यास जी कहते हैं, शुब देव, यम ने अपने सामने खड़े वे मृत्य द पर अनोगरा करने के लिए जो बाते कहीं, उन्हें तुम सुनो। नरक्वे याक्ना सहते हुए, जीवों से यम ने कहा, पाफ से कष्ट पाने वाले जीव, तुम क्लेश नाशव भगवान केशव की पूजा क्यों नहीं करते। पूजन संबंधी, दिव्यों को ना मिनने प पर केवल जल मात्र से भी पूजीत होने पर भगवान पूजव को अपना लोग तक दे डालते हैं, उनकी पूजा तुमने क्यों नहीं की? कमल के समान लोचनों वाले नसें रुखधारी जो भगवान रिशिकेश स्मरन मात्र से ही मनुश्यों को मुक्ति देने वाले हैं, उ दरक में पड़े हुए जीवों के प्रति यूग गहकर विश्णु भक्ति से यूग सूर्यन अंदन यम ने अपने किंकरों से पुना कहा, किंकरो अभियाशी विश्वा आत्मा भगवान विश्णु ने नारग जी से जैसे कहा था और अन्य वैश्णवों को और सिद्धों जैसे सदा ही सुना गया है वो अत्ति उत्तम भगवान है मैं प्रसंद होका तुम लोगों से शिक्षा के लिए कह रहा हूं तुम सबली भगवान के शरणागत होकर सुनो भगवान कहते हैं हेट कृष्ण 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 जिस प्रकार जो मेरा मित्यस्परण करता है उस को मैं उसी प्रकार नरक से निकाल लेता हूं जैसे जल को भेड कर कमल बाहान निकल आता है पुंदोरिकाक्ष देवेश्वन नरसिंग्ध त्रीविक्रम मैं आपके शरन में पढ़ा हूं यू जो कहता है उसका मैं अधार कर देता हूं देवादीदेव जनार्दन मैं अपने शरन में आया हूँ इस प्रकार जो मेरे शरनागत होता है मैं उसे ख्लेश मुट कर देता हूँ व्याज जी कहते हैं वत्स यम्राजी के कहऊ हुए इस बात को सुनकर नरक में पड़े हुए जी कृष्ण, कृष्ण, नरसिंग इत्यादी भगवान के नाना नाम को जो से उच्चारन करने लगे नरके जीव वहाँ जो जो भगवान के किर्टन करने लगे त्यों त्यों वो पापों से मुक्त होने लगी, इस तरह भक्ती भाव से फून हो, वो इस प्रकार कहने लगी नरकास्त जीव बोली ओम जिनका नाम कीरतन करने से मरत की ज्वाला ततकाल शांत हो जाती है उन महात्मा भगवान के शफ को नमशकार है जो यगो के इश्वर है आदी मूर्ती शांती स्वरूद और संसार के स्वामी है उन भक्त प्रिय विश्वपालक भगवान विश्णु क नमशकार है अनंत अप्रेमिय नरसिंगरू शंक चक्र गदा धारन करने वाले लोग गुरू आप श्री नारायन को नमशकार वेदों के प्रिये महा नवं विशिष्ट गती वाले भगवान को नमशकार तर्क के अविश्य वेद्वरूद प्रित्वी को धारन करने वाले भ संतिमान भगवान बामन को मश्कार भली को बांवे वाला व्यतिक पालक देवताउं के स्वामी व्यापक पर मत्मा अपांदु धारे भगवान को प्रणाम है शुद्द्रिव्य में शुद्द्द्रुव्य में शुद्द्रुव्य स्वरूर्ण जटुर्भूज को नमस्कार है डुस्ट छात्रियों को अंत्कर ने वाला जामादग्मी भगवान परशुराम को प्रणाम, रावन का बद करने वाला आप महात्मा श्री राम को नमस्कार, गोविन आपको बारंबार प्रणाम, इस दुर्गन पूर नरक से हमारा उद्धार करे, व्याज जी कहते हैं, शुब्देप, इस प्रकान नरक में पड़े हु और भूशनों से विभूशी तो श्री किष्ण स्वरूप हो गए, फिर भगवान विश्णी के किंकर यम दूतों को भगा कर उन्हों दिव्य विमानों कर दुठाकर विश्णी धाम को ले गए, विश्णी दूतों द्वारा सभी नरकास जीवों को विश्णी लोक में ले जाने पर यमराज जी पुना भगवान विश्णी को प्रणाम किया, जिनके नाम पिर्तन से नरक में पड़े हो जीव विश्णी धाम को चले गए, उन गुरुदेव नरसिंग भगवान को मैं सदा प्रणाम करता हूं, उन अमित तेजस्वी नरसिंग गिरू भगवान मुश्कार है, उग्र नरक गणों को, शान्त और सभी तंत्र आदी को विप्रित दिशा में पड़े देखकर, यमराज सुएंगी पुना अपने दूतों को शिक्षा देने के लिए मन में विचार करते हैं।